Hi guys, what's up? Welcome back to today's video. This is Sonia and this is Vikrant and you are watching Sovik vlog. So guys, last video में uh, मैंने आपसे बात की थी कि अगर आप you know PhD करना चाहते हैं, रिसर्च फील्ड में जाना चाहते हैं और आपको supervisors फाइंड करने हैं तो आप सुपरवाइज़र कैसे ढूंढेंगे। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि supervisors को ढूँढने के बाद जो स्टेप होता है ना, फर्स्ट स्टेप वही होता है कि भाई उनसे कांटेक्ट करना। तो कांटेक्ट जो है सुपरवाइज़र से कैसे करना है, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि भाई उन्हें फ़ोन वगैरह नहीं करना है। जो बेस्ट वे होता है सुपरवाइज़र से कांटेक्ट करने का वो होता है उन्हें एक फॉर्मल ईमेल लिखना, और ये ईमेल बहुत इंपॉर्टेंट है, यही सब कुछ है एक्चुअली। इसी ईमेल में आपको अपना इम्प्रेशन डालना है सुपरवाइज़र के ऊपर, उससे अपना इंटरेस्ट शो करना है अपनी रिसर्च के बारे में भी, और आपको ईमेल में ये भी बताना है कि हाँ भाई आप उस सुपरवाइज़र के बारे में, उसकी रिसर्च के बारे में कितना जानते हैं, राइट। तो यूजुअली देखिए हर सुपरवाइज़र का अपना एक प्रोफाइल होता है, या तो वो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर होगा या फिर किसी और वेबसाइट पर होगा, राइट। तो आपको जो भी पोटेंशियल सुपरवाइज़र लगता है जिनसे आपको कांटेक्ट करना है, राइट, आप एक से ज़्यादा supervisors को भी ईमेल कर सकते हो। आपको जो भी सुपरवाइज़र लगता है कि भाई इन इन सुपरवाइज़र से आपको कांटेक्ट करना है, तो आपको पर्टिकुलर उन सुपरवाइज़र के प्रोफाइल पेज पर जाकर उन पर थोड़ी सी पहले रिसर्च करनी पड़ेगी कि उन्होंने क्या क्या you know papers publish किए हुए हैं, क्या क्या प्रोजेक्ट वो फिनिश कर चुके हैं, क्या करंट उनके रनिंग प्रोजेक्ट्स हैं। तो ये सारी रिसर्च आपको करनी पड़ेगी और उसके बाद ही आप उन्हें ईमेल करने का सोच सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको आ, दिख गया कि हाँ भाई ये पोटेंशियल सुपरवाइज़र है तो चलो इन्हें फटाफट बस मेल लिख देते हैं, नहीं, आपको पहले थोड़ा सा टाइम लेना पड़ेगा और फिर आपको उन एक एक सुपरवाइज़र को इंडिविजुअल मेल करना है, कॉपी और पेस्ट नहीं करना है, क्योंकि हर सुपरवाइज़र का थोड़ा प्रोफाइल डिफरेंट होगा, तो आपको हर सुपरवाइज़र को अलग अलग मेल करना है। तो अब वो ईमेल कैसे करना है ये विक्रांत आपको बताएंगे, क्योंकि ये काम इन्होंने किया था जब इन्होंने अपनी पीएचडी के लिए supervisors को ईमेल किए थे, राइट। तो बताओ क्या क्या लिखना होता है, कैसे कैसे लिखना होता है।
वेल, अगर आप मेल कर रहे हैं, मेल करने के लिए ना बहुत माइनर माइनर चीज़ें होती हैं जो आपको ध्यान रखनी होती है, क्योंकि बहुत सारे होते हैं ना, बहुत सारे जो अर्ली स्टेज पे होते हैं, जो अपनी पीएचडी ढूंढ रहे होते हैं, वो चीज़ें मिस कर देते हैं और पोटेंशियल जो एरर्स होते हैं ना उसकी वजह से उन्हें कोई भी प्रोफेसर्स का रिप्लाई आता नहीं है या बहुत कम का आता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप मेल लिख रहे हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट पहला पॉइंट होता है कि आपका सब्जेक्ट, बहुत सारे होते हैं कि कुछ भी रैंडमली मतलब रैंडम तो कोई भी नहीं करता बट पोजीशन पीएचडी पोजीशन या पता नहीं ऐसे करके कुछ भी कर देते हैं। बट आपका पहला इम्प्रेशन क्योंकि किसी भी आप, अगर किसी भी प्रोफेसर को आप मेल डाल रहे हैं तो वो मेल ओपन करने से पहले, सबसे पहले हाईलाइटिंग सबसे पहला इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि सब्जेक्ट अगर मेल अगर आपने जो मेल किया है, उसका सब्जेक्ट ही कुछ अजीब होगा तो चांसेस हैं कि प्रोफेसर मेल खोले ही ना बिकॉज़ उनके पास सीरियसली टाइम नहीं होता है। और चांसेस होता है कि आपने मेल डाला है और वो ऑलरेडी उनका इनबॉक्स फ्लडेड होता है बहुत सारे मेल से और वो मेल आपका नीचे बैकलॉग में इतना चला जाए कि प्रोफेसर को टाइम ही ना मिले। बहुत सारे केसेस में होता है। तो पहला इंप्रेशन जो सबसे पहला इंप्रेशन जाता है, वो जाता है कि आपका सब्जेक्ट अगर मैं अपना एग्जांपल बोलूँ तो जब मैं पीएचडी देख रहा था तो मैं मैं किसी भी अगर प्रोफेसर को अप्लाई कर अप्रोच कर रहा था तो उसमें था कि prospective PhD student at your research lab तो मतलब मेरा कहने का पॉइंट यही है कि जो मैंने जब मैं मेल कर रहा था तो subject exactly right on the point था कि भाई मैं प्रोस्पेक्टिव पीएचडी स्टूडेंट हूँ और मैं पीएचडी ढूंढ रहा हूँ तो अगर तुम्हारे लैब में कोई पोजीशन है तो that would be good for me मतलब ये तो एक डिटेल हो गया but right on the point ये था कि भाई प्रोस्पेक्टिव पीएचडी स्टूडेंट या रिसर्च लैब अगर प्रोफेसर्स पीएचडी स्टूडेंट ढूंढ रहे हैं तो डेफिनेटली अगर आई कैची होगा उनके लिए and they definitely gonna open the mail तो उसके बाद जब मेल ओपन होता है तो सबसे पहली चीज़ कि भाई आपको बहुत फॉर्मली मेल डालना होता है। ऐसा नहीं होता हाय समथिंग समथिंग ऐसा नहीं है। Either start with dear professor अगर प्रोफेसर है एक्स वाई जेड आप लिख सकते हो dear professor first name and then their surname और डियर प्रोफेसर उनका सर नेम ऐसा नहीं है कि हाय हेलो ये सब नहीं चलता है। आइदर रिस्पेक्टेड और डियर उसके बाद आपका जो मेल का बॉडी होगा वो जितना प्रिसाइज और राइट टू द पॉइंट होगा, उतना आपके लिए भी अच्छा होगा, क्योंकि अगर आप पूरी एक डिटेल समरी लिख देते हो चार पाँच पैराग्राफ की मेल में to be honest I don't think कि उसको देखते ही बहुत ज़्यादा मेल हेक्टिक लिखेगा और अगर कोई पढ़ना भी चाहेगा तो वो उसको देख के छोड़ देगा बिकॉज़ सीरियसली प्रोफेसर्स मैं रिपीट दोबारा करूँगा प्रोफेसर्स बहुत बिजी होते हैं, उनके पास बहुत कम टाइम होता है कि वो ऐसे मेल को स्किम करें। तो उसके बाद
तो मतलब ये कि सात आठ लाइन में सारा चीज़ें लिख दो।
नहीं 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 एट मैक्सिमम दो पैराग्राफ अगर और मैक्सिमम जाए तो तीसरा पैराग्राफ लेकिन तीसरा पैराग्राफ पैराग्राफ बहुत छोटा सा जो आपका पहला पैराग्राफ होगा उसमें पूरा का पूरा आपके बारे में कि भाई हाय लाइक हर किसी का मेल लिखने का एक डिफरेंट होता है।
ओके।
For example like glad to introduce myself my name is this this I am master of science in biotechnology उसके बाद ये मेरा रिसर्च एक्सपीरियंस है। I have already publish this papers अब जो भी अगर आपके एक या दो पेपर पब्लिश हैं तो उसमें से जो आपका हाई इम्पैक्ट फैक्टर पेपर हो वो डालो। देन मैं इस रिसर्च लैब में काम कर रहा हूँ, ये मेरा रिसर्च ऑफ इंटरेस्ट है। उसके बाद फिर ये मैंने रिसर्च प्रोजेक्ट किए हैं मतलब precisely right to the point उसके बाद फिर देन कि भाई I have just came across to your profile you are working on this area जो कि तुम्हारे बहुत ज़्यादा एरिया ऑफ इंटरेस्ट को मैच करता है। You have recently publish this paper which actually मेरे को बहुत अच्छा लगा and I want to continue I like I am looking for an opportunity कि मैं आपके साथ पीएचडी आपके अंडर पीएचडी आपके सुपरविजन में पीएचडी कर सकूँ। It would be a huge opportunity for me और उसके बाद कि looking forward to hearing from you और अपना सीवी मतलब ये है एक नॉर्मल जो स्टैंडर्ड होता है कि जो पहला पैराग्राफ है, पहले पैराग्राफ में आपको अपने बारे में अपना इंट्रोडक्शन भी देना है विद एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप कहाँ पर काम कर रहे हैं वो प्लस आपका थोड़ा सा प्रोजेक्ट के बारे में, अगर आपके पास रिसर्च पब्लिकेशंस नहीं है तो आप अपने प्रोजेक्ट्स के बारे में बता सकते हो।
अपना इंट्रोडक्शन
फॉर एग्जांपल कि अगर आपने बायोटेक रिलेटेड कोई प्रोजेक्ट्स किए हैं जो कि रिलेट करते हैं उस प्रोफेस प्रोफ हाँ means relate in the sense कि it not it मतलब ये नेसेसरी नहीं है कि उसका जो काम है आपका काम पैरेलली मैच करे।
supervisor की रिसर्च से ना।
बट पॉइंट इज़ कि अगर आपने उसके पेपर प्रोफेसर्स के पेपर पढ़े हैं तो उसमें आपको एक आइडिया लग जाता है कि कौन कौन सी टेक्निक्स और मेथड्स वो यूज़ करते हैं उनके प्रोजेक्ट्स के लिए। अगर वो रिलेट करती है देन डेफिनेटली वो भी तुम्हारे लिए पॉजिटिव पॉइंट होगा बिकॉज़ प्रोफेसर्स को आपको स्पेशल ट्रेन नहीं करना पड़ेगा बिकॉज़ उस मेथड्स के आपको ऑलरेडी आइडिया होंगे तो आप अपनी स्किल शार्प कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये इंपॉर्टेंट होती है कि इंडिविजुअल आप अगर सेम यूनिवर्सिटी में सेम डिपार्टमेंट में अगर डिफरेंट प्रोफेसर्स को अप्रोच कर रहे हो तो please put some extra effort कि इंडिविजुअल प्रोफेसर्स के लिए आप इंडिविजुअल डिफरेंट कवर लेटर लिखें, उन, उनके एरिया ऑफ इंटरेस्ट और आपके एरिया ऑफ इंटरेस्ट को अलाइन करते हुए। और प्लीज़ कभी ऐसा नहीं, ऐसा मत करना कि सारे प्रोफेसर्स को एक साथ सीसी करके मेल डाल दो, ऐसा कभी नहीं होता है। अगर ऐसा करोगे तो आपको कभी कोई रिप्लाई नहीं आएगा। जो दूसरा पैराग्राफ है, दूसरे पैराग्राफ में जो आपका सुपरवाइज़र काम कर रहा है प्रोजेक्ट्स में, उससे रिलेटेड आपने पेपर्स पढ़े हैं और उसमें आपकी जो स्किल्स हैं वो कैसे फिट होती हैं वो मेंशन करो। और जो तीसरा तीसरा पैराग्राफ, तो पैराग्राफ मतलब उसे पैराग्राफ क्या बोलेंगे, वो तीन चार लाइनें होती हैं कि भाई I am very much interested to do PhD under your supervision and I have attach my CV with the mail and looking forward.
so email के साथ में आपको अपना सीवी भी अटैच करना है।
हाँ हाँ सीवी, क्योंकि क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल अगर आपका जो कवर लेटर है, कवर लेटर या बॉडी ऑफ द मेल है, अगर वो किसी भी प्रोफेसर को अच्छा लगती है तो डेफिनेटली वो आपका सीवी ओपन करेगा ही करेगा।
Yes yes
And then most of the cases में क्या होता है ना कि विद इन अ वीक आपको मेल यूजुअली प्रोफेसर्स रिप्लाई कर देते हैं। बहुत सारे केसेस में ऐसा भी हुआ है कि आपने आज मेल किया और आपको कल रिप्लाई आ जाए, बट वेरी करता है। But most of the cases ये होता है कि अगर आपने आज मेल किया तो शायद आपको दो वीक तो लिटरली वेट करना चाहिए अगर आप ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं प्रोफेसर की प्रोफाइल में एक जनरल रिमाइंडर देने से पहले,
तो एटलीस्ट टू वीक्स के बाद रिमाइंडर
एटलीस्ट टू वीक्स के। और हर किसी के ना डिफरेंट डिफरेंट फंडेज होते हैं। फॉर एग्जांपल लाइक आप जिस कंट्री में अप्लाई कर रहे हो, ठीक है ना, तो जैसे जब मैं पीएचडी अप्लाई कर रहा था तो मैं प्रोफेसर्स को मेल एक्चुअली में उस टाइम करने की कोशिश करता था जब उनके ऑफिस आवर्स स्टार्ट होने वाले हों, क्योंकि क्योंकि हाँ क्या ताकि मेरा मेल एक्चुअली टॉप में रहे, चांसेस ना हो कि मेरा मेल खो जाए।
ताकि आपका मेल टॉप पर रहे। तो ये ट्रिक है कि आपका मेल खो ना जाए, इसके लिए आप जिस भी कंट्री में कर रहे हैं ना, उसका टाइम देख लो कि भाई आठ या नौ बजे ऑफ़िस स्टार्ट होता है तो उसी तरह से आप ईमेल को करो कि ताकि आपका मेल टॉप पर रहे और वो जल्दी ही नोटिस में आ जाए।
हाँ हाँ। और जितना भी कोशिश करो फॉर्मल लैंग्वेज यूज़ करना, ऑफिस मतलब जितना ज़्यादा फॉर्मल लैंग्वेज यूज़ होगी उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा। Right to the point, no story, just right to the point कि भाई ये है and I just want to do PhD, that's it.
So guys ये विक्रांत ने आपको बताया कि आपको ईमेल कैसे लिखना है, एक फॉर्मल ईमेल आपको इसी तरह से प्रोफेसर्स को लिखना है एंड आपको ये भी बताया है कि कॉपी पेस्ट नहीं करना है। हर प्रोफेसर का जो प्रोफाइल है उसको अच्छे से स्टडी करना है, उसको रिसर्च करना है। एक्चुअली आपको ये कह लीजिए कि पहले आपको प्रोफेसर के ऊपर थोड़ी सी रिसर्च करनी है, फिर उसके अकॉर्डिंगली ही आपको अपना जो ईमेल है उसे फॉर्मेट करना है। सो गाइज दैट्स ऑल कि uh, किस तरह से आप प्रोफेसर से कांटेक्ट करेंगे। अगर आपके अभी भी कोई डाउट्स हैं कि आपको कैसे कांटेक्ट करना है, कैसे ईमेल लिखना है या कुछ भी अगर आपको लिखना है इसके रिगार्डिंग आपके कोई डाउट्स हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। So that's all for today's video. Thanks for watching. Bye bye.